TVF की Experience is one of my all-time favorite web series TVF वाले वैसे भी ऐसे ही topics पर series लेकर आते हैं जिससे सभी relate करते हैं Like Kota Factory, Panchaid या Gullak Experience का topic भी इसी तरीके का था एक IES officer बनने के लिए क्या-क्या मशक्कत जेलनी पड़ती है और इससे achieve करना कितना बड़ा challenge है इसे इसमें बहुत ही बड़ी अतरीके से दिखाए गया था और साथ इसके characters भी लोगों को बहुत जादा पसंद आये थे इनी सब वज़े से इसे बहुत तगड़ी mouth publicity भी मिली थी और अब इसका जो second season आया है वो इसी कहानी को आगे लेकर जाता है कि I.S. बनने के बाद उसकी life में क्या changes आते है और क्या तब भी challenges देखने को मिलते हैं क्योंकि normally सभी को ऐसा ही लगता है कि I.S. बन गए अब तो life आराम है बट असल में I.S. की life उतनी आसान नहीं होती जितनी दूर से लगती है वैसे तो कहा जाता है कि सफर मंजिल से जादा खूपसूरत होता है और सफर को हम season 1 में मंजिल तक पहुंचते वे देख चुके हैं तो क्या season 2 उसी तरीके से interest जगा पाएगा इस पर मुझे थोड़ा doubt जरूर था तो क्या मेरा doubt सही था या फिर ये भी season 1 की ही तरह अपना mark छोड़ पाएगा यही जानेंगे मैं आज के review में बट review शुरू करने से पहले अगर आप channel पर नए हैं तो please subscribe कर लिजे ताकि आगया आने वाले videos आपसे miss ना हो तो बिना किसी देरी के let's start the video now I will be completely honest मुझे नहीं लगा था कि aspirant का कभी second season आएगा क्योंकि season 1 जिस तरीके से end हुआ था उसमें कहानी काफी अच्छी तरीके से conclude हो गई थी but I am happy to say कि I was wrong एक aspect बाकी था वो था I.E.S. की life के बारे में जानने का उसके इस position पर आते ही हर तरफ से उस पर expectation आ जाती है और उसमें खुद में भी changes लाने पड़ते हैं और इन सब से उसकी personal relation पर कितना effect पड़ता है यह सब इसमें बहुत ही अच्छे डंग से दिखाए गया है और जो I.E.S. बनने का सफर season 1 में था उसी aspect को इसमें flashback के साथ फिर से दिखाए गया है जो कि according to me एक बहुती smart decision था बट एक बात इसमें लगी कि अगर flashback scenes का look या color palette अलग होता तो थोड़ा better होता like quota factory में जैसे black and white का यूज किया गया था क्योंकि कुछ-कुछ जगों पर flashback में confusion होता है especially in the first episode कहानी की बात करें तो show वहीं से आगे बढ़ता है जहां season 1 खत्म हुआता अभिलाश रामपूर में DM है और संदीब ओलान के senior है एक मुद्दे को लोकर उनके और अभिलाश के बीच में एक विवाद हो जाता है जो बहुत बड़ा बन जाता है इनी सब के बीच SK और गूरी अपनी अलग struggle से गुजर रहे होते है जिनसे भी अलग conflict पनपता है और यही सब इस show की कहानी का base है सबसे बड़ी चीज जो एस्प्रेंट्स और बाकी TVF shows की USP रहती है वो है इनकी relatability आप इनके characters, इनके actions से पूरी तरीके से relate करने लग जाते हो और same यही बात इस show में भी है इसके साथ ही जहां पर यह show based है वो भी अपने आप में एक character बन जाता है like quota in quota factory और यहां पर भी दिल्ली का old राजेंदर नगर जो sets और location शो में use करी गई है वो बिलकुल authentic लगती है like classrooms, government offices, etc अभिलाश के character को through flashback बहुत अच्छी तरीके से expand किया गया है और जब present time में अभिलाश as I.S. कोई harsh और brutal decision लेता है तो इसी वज़े से वो justified भी लगता है same thing goes for Sandeep जिनके character को expand करने के लिए तो एक अलग show ही बना दिया गया था बट यही बात इसकी एक कमी भी है experience से Sandeep और अभिलाश के character especially ज़्यादा famous हो गए थे और season 2 में भी show का main focus इनी दोनों पर ज़्यादा रहा है according to me season 1 की जान थे गुरी, SK और अभिलाश के बीच की दोस्ती और तकरार बट इधर SK और गुरी के character को ज़्यादा weighted नहीं दिया गया है और especially second episode के बाद से तो इस्टोरी संदीप और अभिलाश के conflict पर ही ज़्यादा focus कने लगती है जो मुझे थोड़ा अजीब लगा वैसे तो show 5 episode का ही है बट फिर भी show थोड़ा drag करता है जो flashback में नए character add हुए है वो भी show में कुछ ज़्यादा value add नहीं करते है पर इन सब के बावजूद भले ही संदीप और अभिलाश का conflict उतना interest नहीं जगा है जितना season 1 में आता है बट show के कुछ scenes और performance आपको लंबे time तक याद रजाएंगे फिर भले ही वो अभिलाश का IS का walk interview का scene हो जो character के emotion निकल के आते है वो emotion आपको भी feel होता है Sunny Hinduja as A.L.C. संदीप ओलान ने बहुत ही कमाल का काम किया है उनकी expressive eyes और voice modulation वगेरा सब extra ordinary है वही नवीन कस्तूरिया as Abilash IS once again phenomenal उनको देखकर लगता है कि ये roll बना ही उनके लिए है और साथी अभिलाश थापलियाल as SK is also outstanding especially emotional scenes में वहीं शेवांकित परिहार और बाकी actors का भी काम limited scope होने के बावजूद भी बढ़िया है तो all in all S.P.R.E.N. season 2 is a very good show and a must watch और अगर आपको भी आम लोगों से जुड़ी हुई कानिया पसंद आती है तो आपको ये show जरूर पसंद आएगा साथी hats off to TVF चो लगातार अच्छे और नॉर्मल जिंदिकी से जुड़ेवे content पर shows लेकर आते हैं So इसी के साथ That's it for today's video guys Review अगर आपको अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें अब मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई